अब तक सेवा और सीखने का जरिया रहा सकाउट गाइड भी राजनितिक भहस का मुद्दा बन गया है मुकाबला है भारत सकाउट गाइड और हिंदुसतान सकाउट गाइड के बीच पूर्व मुख्य मंत्री अशोग गहलोत इसे विचारधारात थोपने का जरिया बताते हैं तो शिक्षा मंत्री देवनानी का कहना है कि यह संसकार निर्मान की कवायर स्काउट गाइड की दो बड़ी संस्थाओं में से सबसे बहतर और निश्पक्ष कौन सी है इस पर बहत शुरू हो गई है पूर मुख्य मंत्री अशोग गहलोत ने सरकार पर निशाना साथ तेवे कहा कि भारत स्काउट गाइड के समाना अंतर हिंदुस्तान स्काउट जैपूर में कराने के लिए साथ करोड रुपए उनकी सरकार ने अलोट किये थे लेकिन सरकार बदलने के साथ ही इस दिशा में रवेया भी बदल गया और पैसा वापस ले लिया गया स्काउट गाइड भी साल 2001 से केंदर सरकार से मानेता प्राफ्ट है और इसमें विचारदारा तो अपने जैसा मुद्दा कता ही नहीं है देवनानी बताते हैं कि साथ हजार से ज़ादा स्कूलों में भारत स्काउट गाइड की शाखाएं काम कर रहे हैं लेकिन 4000 से ज़ादा स्कूल अभी भी इससे वंचित हैं और वहाँ पर हिंदुस्तान स्काउट गाइड के जरिए युवाओं में संसकार और सेवा भाव का विकास किया जाएगा गहलोत के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए देवनानी ने कहा कि अशोग गहलोत खुद भारत स्काउट गाइड से जुड़े हैं इसलिए उन्हें ऐसा लगता है देवनानी ने तो पूर मुख्य मंत्री को यहां तक कहा कि उनके जैसे बड़े व्यक्ति को विचारदारा थोपने के जैसे आरोप लगाना शोवा नहीं देता भारत स्काउट गाइड को वर्ड और्गनाईएशन ओफ स्काउट मुवमेंट से माननेता मिली हुई है अंतराश्ट्रिय इस्तर की इस माननेता के मुकाबले में हिंदुस्तान स्काउट गाइड भी राश्ट्रिय माननेता की बात कहता है लेकिन यह सवाल तो फिर भी उठ रहा है कि क्या यह वाकई में विचार धारात होपने की कोशिश है या किसी दूसरे संखन को खड़ा होने से रोकने की कोशिश कोचिंग नगरी में बढ़ते चात्रों के आत्मत्या के मामलों को ग्राजभवन ने माना गंभीर राजयपाल ने जाहिर की चिंता 24 बिंदूओं पर वर्दमान मावीर खुलाविस विध्याले को रिपोर्ट तयार करने के दिये आदेश जी मरूधरा ने प्रमुकता से उठाया ताक कोटा में चात्रों की आत्मत्या के मामले को ट्राश्टी अपराद रिकॉर्ड ब्यूरो ने हाल ही में 2014 के आपरादिक रिकॉर्ड सार्वजिनिक किये हैं जिसके मुताबिक राजस्थान में सबसे ज़्यादा आत्मत्या कोचिंग नगरी में होने की बात सामने आई रिपोर्ट राजभवन पहुँची तो राज्यपाल कल्यांट सिंग ने मात हतों को बढ़ती आत्मत्या की प्रवरती की वज़त अलासने के निर्देश दिये इसके बाद सक्रिये हुए राजभवन ने व्यमोई को कोटा में कोचिंग कर रहे चात्रों, सिक्षकों, कोचिंग और होस्टल संचालकों के बीच जाकर सर्वे करने और किसोर उम्र में बढ़ रही आत्मत्या की प्रवरती की वज़त अलासने के निर्देश दिये राजभवन ने साथ की कोचिंग संस्थानों में पढ़ाई का पैटर्न, खेलकूद और काउंसलिंग की ववस्ता, सिक्षकों और चात्रों के बीच संबात की भी जानकारी मांगी वियमोयू के सोत्तार्तियों ने दो सो चात्र, पच्चिस कोचिंग संस्थान और चालिस होस्टल में जाकर वहां की इस्तिती पता कर प्रारेंबिक रिपोर्ट तैयार की है निश्चत रूप से ये उनकी डूटी बनती है ताकि अपने वहां विद्यार थी हलनको कहा तो यह आता है को लोग करते हैं अब कितना करते हैं इसमें गहराई में तो हम लोग अमारा विभाग नहीं जाता लेकिन विद्धी काउंसलिंग हो रही होती जिसे नवंबर के पहले सप्ता में राजभवन भेज दिया गया राजभवन से जुड़े सुत्रों के मुताबिक प्रारंबिक रिपोर्ट मिलने के बाद राजजपाल कोटा के कोचिंग के लिए मेडिटेशन सेंटर और स्पोर्ट ट्रस अकैडमी की सौगात दे सकते हैं की गंबीरता को समझते हुए इस पूरे मामले को प्रमुकता से दिखाया था अब राजभवन इस पूरे मामले पर जब सक्रिया हुआ है उमीद की जा सकती है व्यमोयू की रिपोर्ट राजभवन में सब्मिट होने के बाद इन कोचिंग संस्थानों के लिए जारी होगी गाइडलाइन जैपुर मेर निर्मलनाटार उनके बोर्ट को आद एक साल पूरा हो चुका है एक साल पूरा होने पर मेर निर्मलनाटा ने अपने पूरे बोर्ट के साथ एक प्रेसवारता के जरीए जनता के सामने अपनी उपलब्दिया गिनाई जैपुर नगर नगम का बोट जिसे हम शहरी सरकार भी कहते हैं उसे बने आज एक साल पूरा हो चुगा यानि कि जैपुर के मेर निर्मलनाटा ने अपने बोट से में पूरा एक साल कर लिया है नगर निगम के सवागार में आज खुद मेर नर्वलनाटा ने अपने पूरे बोर्ट के साथ में अपनी तमाम उबलब दियां जंता के सामने रखने की कोशिश की इस दोरान उन्होंने बताया कि नगर निगम उन्हें बिगड़े हालातों में उला था और उसको ट्रेक पे लाने में उन्हें एक साल लगाए इस जोरान उन्होंने अपनी उबलबजियां के नहीं तो वहीं पे जो उनकी कमजोरिया रही उन्हें भी जनता के सामने रखा मोटे तोर से हमने तीन व्योस्ताओं की तरफ ध्यान दिया सरवपरतम गुड गवर्नेंस निगम जनता से जुड़ा हुआ सीधा संस्तान है आम जन जनम मरण परण तीन जिंदिगी के जो मुक्ह से है कहीं निगम सीधे तोर से निगम से जुड़े हुए है वहीं डोर टो डोर कलेक्शन का जो जिम्मा नगर निगम के हाथ लगा है उसके लिए 102 दिन में टेंडर जारी हो जाएगा इस बात की जान करेदी वहीं एक से 15 दिसंबर तक जैपर शेयर में बड़ा मेगा सफाई अभियान चलाया जाएगा कचा निस्तारण में जैपर नगर नेगम पीछे रहा इस बात को भी स्विकार करने में मेर निर्म नाटा पीछे नहीं रहे बोर्ड मीटिंग से लेके सफाई की मुद्धे पर मेर नाटा को आज मीडिया ने घेरने की कोशिश की लेकिन हर बार उनका एक ही बयान सामने निकल के आया कि इस चितियों को सुधाने की कोशिश की जा रही है जैपर मेट्रो को राश्टी स्थर पर मिली पहचान मेट्रो ने पांच मेने में ही रचा नया कीरती मान शहरी हम विकास मंत्राले ने नवाजा बैस्ट अर्बर मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट पुरुसकार से केंद्री शहरी विकास मंत्राले की अवार सेलक्षन कमिटी की अनुशंचा पर केंद्री शहरी विकास मंत्री ने जैपुल मैट्रो रेल परियुजना को फेज वन को बेस्ट अर्बन मास्ट ट्रांजिट प्रोजेक्ट पुरुसकार की के अंतरगत विशेश पुरुसकार से नवाजा है शेहरी विकास मंत्राले भारसरकार के तत्वाधान में परतीवर्ष अर्बन मॉबिलिटी इंडिया प्रदेशनी का आईजन किया जाता है चारदीवे सीये इस कारिकरम का शुबारम 24 नॉबंबर 2015 को कैंद्री शेहरी विकास मंत्री वेंके नाइडू की दुआर किया गया था इस कैटेगरी में पांच पुरुसका नामित किये गए थे जिसमें देश भर के अर्बन ट्रांस्पोर्टर ने इस्सा लिया था हमें बहुत खुशी है आज शेहरी विकास मंत्राले की तरफ से आयो जीत इस समारों में जैप्रु मेट्रो को स्पेसल अवार्ड मिला बेस्ट अर्बन मास्ट ट्रांजिक प्रोजेक्ट के नाम से इसका जैप्रु मेट्रो का सबसे बड़ा जो इंप्रेसिव या स्पेसल फीचर है वो यह है कि हमने इसको रिकोर्ड समय में पूरा किया और निर्धारी दलागत में पूरा किया आम तोर पर इतने बड़े प्रोजेक्ट में जो अनुमानी दलागत होती है उसे काफी ज़्यादा धनराशी खर्च होती है तो इसको हमने निर्धारी दलागत में पूरा किया इस बात को भार सरकार ने बहुत महत्ते हो दिया इस मौके पर उन्होंने कहा कि पांच महा से कम समय में ही सफल संचालन के लिए जपर मेट्रो को इस विशेज पुरुषकार प्राप करना आने वाले समय में नई मेट्रो रेल सेवाओं के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा इतने कम समय में राश्ट्र पुरुस्कार प्राप करना जैपर मेट्रों के साथ हर जैपर वासी के लिए गोरव की बात है बच्चों को पढ़ाई में मदद करने वाले 50 से भी जादा मोबाईल अप अपने इस तर पर तयार करने वाले अलवर के मुहम्मद इमरान के सम्मान का सिलसिला लगातार जारी है आज राजदानी जैपूर में पुरुस्करच शिक्षा फोरम और शिक्षा विभाग की तरफ से अलवर के इमरान का सम्मान किया गया शिक्षा मंत्री वसुदेव देवनानी और पुरुसकर्ज शिक्षक फोरम के महासचीव रामेश्वर्श शर्मा ने इमरान को सम्भानित किया टैगोर एनराई स्कूल में हुए कारेकरम में जैपूर कलेक्टर कृष्ण कुनाल के साथ ही टैगोर ग्रूप के निदेशक पीडी सिंग भी मौजूद रहे इस मौके पर शिक्षा मंत्री ने इमरान को सराहा तो साथ ही यह भी कहा कि वे इन एप की उप्योगिता शिक्षा में और बढ़ाएंगे मैं समझता हूँ कि कहीं न कहीं अंतराष्ट्री इस तरपर और राष्ट्री में कुछ इस परकार के तत्व जो भारत को ऐस्थिर करना चाहते हैं उन्होंने भारत के सम्मान को भी घटाया है और भारत के गौरों को भी घटाया है इसे इस्तपगार के वेक्चियों को अपनी भाषा को उपयोग करते समय दसबार सोचना चाहिए जीने के लिए भारत से ज़्यादा कोई अनकूल दूसरा देश सभी समुदायों के लिए दू कर रहे हैं और ऐसी कोशिश है कि बच्चों की पढ़ाई के लिए मैटिरियल एक ही जगे मिल जाए साधी तक्निकी शिक्षाई भाग की तरफ से कंप्यूटर प्रोग्राम की पोस्ट के लिए मिले आफर पर इम्रान ने कहा कि अगर एफ वाला काम किसी भी तरीके से आगे हमें सकारात्मक बातों को फैलाना चाहिए उन पर काम करना चाहिए मुझे तो कुछ मैसूस नहीं होता है तो क्या आमिर खान को इम्रान से अपना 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 नजरिया है कोई किस तरह सोचता है हर्वेक्ति स्वतंत्र अपने तरीके सोचता है पढ़ाई में मददगार साबिध होने वाले मोबाईल एप बनाने वाले मुहमद इम्रान खुद मानते हैं कि प्रदेश में कई होनहार लोग हैं और उनको बढ़ावा देने की जरूरत है साथ ही वो ये भी कहते हैं कि देश और प्रदेश में कई सकारात्मत बाते हैं लेकिन उनको कई बार दबा दिया जाता है और छोटी छोटी बातों को मुद्दा बनाये जाता है एसा इशनुता के मद्दे पर भी इमरान ने कहा कि उन्हें देश में कहीं भी ऐसा इशनुता दिखाई नहीं देट देशबर में आमीर खान के एसा इशनुता के बयान पर जगए जगए बवाल मचा हुआ है राजधानी जैपूर में भी आज कुछ ऐसा ही प्रदशन देखने को मिला जैपूर में आज ABAP के कारे करताओं ने आमीर खान का उतला जलाया वालीवूड एक्टर आमीर खान के ऐसा ही शुरूता के बयान पर देशबर में बवाल मचा हुआ है देशबर में जगे जगे आमीर खान के खिलाफ गुस्सा व्यक्त कर रहे हैं आज राजधनी जैपूर में चादर चात्राओं ने आमीर खान को देश छोड़ने की नशियत देड़ा ली युनिवर्सिटी के मुख्य द्वार पर एबीपी की और से किये गए इस प्रदेशन में आमीर खान का खुतला जलाया रास्तान विश्वित डाले गेट पर जिस प्रकार से गतिनों में चल रहा है अमीर खान ने जो भारत देश के उपर जिस प्रकार से उन्होंने सही सुनूता की बात की है उसके खिलाब आज अकिल भारते वित्यारती परिश्वित ने आमीर खान का खुतला जलाया है और उसको यह संदेश हो चाया है अगर वो अपने इस देश के लिए ऐसी विचार दाना रखता है तो उसे इस देश में रहने लायक नहीं है उसे इस देश को छोट देना चाहिए इतना ही नहीं गुसे से लाल छात्रों ने आमीर के उतले को लाद भूसे भी मारे चाहत्रों का कहना था कि आमीर को देश के लोगों ने इतना प्यार और सम्मान दिया लेकिन इसके बाद भी आमीर ऐसे बयान दिय रहे हैं जो विल्कुल गलत है जैपूर में प्रदेशन के दोरान आज चाहत्रों ने आमीर खान को देश शोड़ने की नसिया डे डाली चाहत्रों का कहना था कि देश से इतना प्यार और सम्मान मिलने के बावजूद भी ऐसे बयान काफी शर्मिन्दगी है अंशन पर बैठी पूजा चाहबड़ा को पुलिस ने कराया असम्मास अस्पताल में भरती परिजुन ने लगाया जबरा अस्पताल में भरती करने कारों मजबूत लोकपाल और फूर्ण शराब बंदी की मांग को लेकर पिछले 5 दिनों से चाहबड़ा है अंशन पर अपने ससूर और पूर विधायक गुरू शरन चाहबड़ा की पुत्र वधू पूजा शराबड़ा उन्हीं की मांगो को आगे बढ़ाती वे पिछले 5 दिनों से अंशन पर बैठी थी लेकिन आज जब पूर पूलिस ने उन्हें अंशन इस्टल से उठा कर समस अस्पताल में भरती करा दिया पूलिस का ये दावा है कि पूजा शराबड़ा की तविध लगातार विगड़ रही थी यही वज़े थी कि उन्हें अस्पताल में भरती कराएगा जाट चिकल्सकों के देख रेक में उनका इलाज हो सकेगा वही पूजा शाबड़ा के पती और पूर विदाय गुरुचन शाबड़ा के फुत्र गोरव शाबड़ा ने आरोप लगाया है कि पूजा शाबड़ा की तवेद बिल्कुल ठीक थी लेकिन पुलिस ने जबरन उन्हें अस्पताल में भरती कराया जिससे कि ये जो मांग च आप जिन्दा ले जा रहे हैं जिन्दा वाफिस बेजोगे कि नी बेजोगे चाबड़ा जी गित रहे हैं अब सरकार ने जब समर्थ खोद को आशवाशन दिया है कि नहीं इनके पूरे स्वास्ते का ध्यान रखा जाएगा उसके बाद ही बड़े बड़े बिगड़ जाती लेकिन गुरव चाबड़ा ने कहा कि पूजा चाबड़ा अस्पिताल में भी अपना अंचन जारी रखेगी और जब तक उनकी मांगों को नहीं मान लिया जाता है तब तक ये मुहीम लगातार जारी रहेगी इस मांग को परबलबल मिला था ऐसे समय में विहार में पूर्ण शराब बंदी की घोशना के साथ ही राजस्तान में भी एक बार फिर से ये मांग जोर पकड़ने लगी है देश भर में आसेशनुता को लेकर मचा है ववाल टॉक ने एक बार फिर दी एकता की मिसाल सिंद्रा गाउं के राजकेशमादियों की धहले में नहीं है कोई मुश्लिम समुदाय का चात्र फिर भी हिंदू समाज के विध्यारती पड़ रहे उर्दू देश भर में जहां नेता से लेकर अभी नेता आसेशनुता को लेकर बयान बाजी कर रहे हैं जिससे संसत से लेकर सड़क तक बावाल मचा हुआ है वही टॉक के सिंद्रा गाउं में संचालित राजकेशमादियों की धहले में कोई मुस्लिम परिवार का बच्चा नहीं होने के बावजूद हिंदू समाज के कपसा 11 और 12 में अध्यनरच चातर जातर हैं बड़ी लगन के साथ उर्दू की सिक्षा ले रहे हैं पर हमारे गाउं में एक मुस्लिम परिवार नहीं है और फिर वह मुद्धू पढ़ रहे हैं हमारे गाउं से पहले किया दस भीस लड़के निवाय में गी उर्दू पढ़ने के लिए जाते थे और फिर उर्दू पढ़ने के लिए उसको भी कुछ रोजगार मिला तो इसी आसा में हमरे गाउं वाले उर्दू की मांग किये यहां पर स्कूल में हम बहुत दूर से आते हैं उर्दी के लिए पढ़ने के लिए नई वासा सीखने के लिए हम उर्दू नई वासा सीखने के लिए एक अलगी वासा है और पढ़ने में तो ये बहुत से रले दिखने में बहुत खटी लगती हैं से हम ये नहीं मान सकते कि ये मुसलमानों की ये भारतिये की उर्दू है हमें ये लगता है कि हम भी सीख सकते हैं उर्दू कहते हैं कि उर्दुवासा किसी समाज की नहीं, देश की एकता, अखंता और धर्मनिक्ष्पक्सा की पहचान है नेता, अभिनेता और समाज के ठेकेदार बांटने की कोशिस कर रहे हैं, वो ऐसान नहीं होने देंगे सीमड़ा गाओं के ये छात्र और ग्रामिन, खुद सहिस्निता की एक मिसाल है, जर्वत है इनसे सबक लेने की रश्मी पात्रा का ब्लाइंड मर्डर बना पुलिस के लिए पहली, ना तो हत्या के कारणों का हुआ खुलासा, ना ही हत्यारों का लगा कोई सुराग इधर मर्तक के पिता और भाई ने शवकी की शिनाख्त, 23 नवंबर को हमीरवास्थाना इलाके के कुए में मिला था शव हमीरवास थाना इलाके में हुआ यूवती का ब्लाइंड मर्डर पुलिस के लिए पहली बना हुआ है जहां एक तरफ यूवती की शिनाख्त हो चुकी है वहीं शव की पहचान होने के बाद भी हत्या का राज अभी राज ही है दरसल हमीरवास के मघाव गाओं के रास्ते पर कुए में जिन्स और टीशर्ट पहने यूवती की लाश मिली थी जिसकी पहचान 26 वर्षी रश्मी पात्रा निवासी लखनव उत्तर परदेश के रूप में हुई रश्मी पिछले साथ आठ वर्ष से हर्याना के गुडगाओं में काल सेंटर में जोब कर रही थी और यूवती का पिता इस्टेशन अधिक्षक पदबर कारे रथ है पुलिस तफ्तीश में कॉल डिटेल के अनुसार 22 नौवंबर को वह गुडगाओं से निकली थी और 23 नौवंबर को सुबह कुए में उसकी लाश मिली थी इधर देर रात यूवती के सुप्रिडेंट पिता परदीप कुमार और उसके भाई संदीप ने شव की शिनाफ्त कर ली है और पुलिस ने शव को परिजनो के सुपोर्द कर दिया परिजनो दोरा किसी पर शक करना जाहिर नहीं किया गया है पुलिस ने हत्या के साथ-साथ यूती से दुशकर्म की आशंका भी जताई थी यूते के सिर्पर चोट और मोके पर तीन लोगों के पैरों के निशान हत्या की साफ पूश्टी करते हैं बहराल पुलिस हत्या की इस कुथी को सुलजाने में चुटी हुई है मॉबाइल कॉल डेटेल के अलावा गुडगाओं के होटलों और काल सेंटर में फुलिस द्वारा कार्यवाई की जा रही है उप राश्टपती हामित अंसारी की पतनी सल्मा अंसारी आज खौजा करीम नौाज की दरगा अजमेर शिरी पहुची जहां उन्होंने अकिदत की चादर और फूल पेश किये और देश में अमन शानती की दौा मांगी देश में बर्ती धर्म की राजनीती से फैल रही नफरत के खिलाफ आज उप राश्पती हामित अंसारी की पतनी सल्मा अंसारी अजमेश शरी पहुची जहां उन्होंने सुभी संधज़त खौजा मुईनिदीन हसन चिस्थी की दरगा में अकिदत की चादर और फूल पेश किये दरगा जारत के बाद सल्मा ने मीडिया से खास बातचीत में कहा कि वे आज अजमेर खास मकसद लेकर आई है उनका मकसद और मुराद है देश में अमन शान्ती कायम रहे और प्राचीन देश हिंदुस्तान की पुरानी प्रंपरा बनी रहे इतना प्राचीन मुल्क है इसकी रवायात खाइम रहे और हिंदू मुस्लिम से किसाई सब महबत और प्यार में मिलकर तुलकर रहना रहें और खुश रहें इसी दूआ के साथ उन्होंने खुश साथ की दरगा में हिंदू मुस्लिम एक्ता की और अखंता की सलामती की दूआ मांगी दरगा जियारत के दोरान सल्मा अंसारी अपने मासे पर हिंदू रिवात के अनुसार इंसानियत का टीका लगा कर पोँची थी तो खुशा के आस्ताना से उन्होंने इस्जत और एहतराम की चुन्री औरी सल्मा को अंजुमन और दरगा कमेटी की जानिब से तबरुक भी भेट किया गया खुशा के प्रती अपनी गेरी आस्ता रखने वाली सल्मा अंसारी जब अजुमन आती हैं तो ब्रहमा की नगरी फुशकर भी जरूर जाती है यही वज़े कि आज माथे बे बिंदिया लगा कर वो खुशा की दरगा अजमेर शरी पहुची जहां अंजुमन के लोगों ने उनको इज़त और अफजाई की चुन्वी उड़ा कर सम्मान दिया इलाज करवाने आई नाबालिक के साथ योन सोसन के मामले में नाबालिक के दर्ज किये गए बैयान कुड़ी थाना पुलीस ने सुरू की मामले की जाच पुलीस के अनुषार 17 वर्षी चात्रा ने रिपोर्ट में बताया कि वह बारुज कक्सा की चात्रा है और करीब चार माह पहले अपनी बिमार होने पर एक गाउं में क्लिनिक चलाने वाले राकेस गोदारा के पास इलाज करवाने के लिए गई थी इस दोरान डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाते समय उसके साथ छेड़-छाड़ की इसके बाद डॉक्टर ने स्कूल जाते समय एक सिम दी और मोबाल पर बात करने के लिए कहा कुछ समय बाद उसके परिज़नों ने सिम तोड़ कर फैंक दी इसके बाद उसे जांसा देकर अपने क्लिनिक बुलाया और उसके साथ बुसकर्म किया आगले दिन सुबह चार वजे वे अपने घर पहुंची तो डाक्टर के साथ उसके परिजनों ने मार पेड़ की बॉक्टर के साथ मार पेड़ के बाद गाहों की कुछ लोगो ने परिजनों को डरा दमका कर बॉक्टर के खिलाफ पिलिस में शिकायत में दर्ज करवाने के लिए दबाव भी बनाय था पिलिता के एकोट में बयान दर्द होने के बाद अब पुलिस का कहना है कि जल्ली आरोपी डॉक्टर सलाखों के पीछे होगा अवेद खनन के विरुद्ध पुलिस का शिकंजा कोटवाली पुलिस ने कारवई करते वे दो अवेद खनन से भरे टेक्टर किये जब्त दो चालकों को भी पुलिस ने किया ग्रपतार जी मरुद्धरा पर खबर दिखाये जाने के बाद हरकत में आई पुलिस जालवड जिले के मुंदेरी पुलिया पर कालिसी नदी के निकट खरन माफया अवेद खनन करते हैं यहाँ पर खरन माफयों ने पूरी तरह से जमीन को खोद किया है तथा यहाँ से पत्थर निकालकर अवेद रूप से बेचा जा रहा है इस ख़बर को जी मरुधरा ने प्रकाशित किया था जिसके बाद पुलिस प्रशाशन ने हरकत में आते हुए कारवाइक की है साथ ही महां से दो टेक्टर को मोके से जब्त किया है और दो चालकों को भी पुलिस ने ग्रपतार किया है इस मामली की जानकरी कोटवाली पुलिस के द्वारा खनन विभाब को दी गई है जो की आगे की कारवाइक कर रही है पुलिस ने जानकरी देते हुए बताया कि लंबे समय से यहां पर अवेत खनन का कारिक चल रहा था और जी मरुधरा पर खबर दिखाये जाने के बाद में लगातार कोटवाली पुलिस इसको और नजर रग बनाए थी गोर्तले भेकी पिछले दिनों जी मरुधरा ने अवेत खनन की खबर को प्रमुकता से प्रकाशित किया था जिस पर खनन माफिया मोके से टेक टट छोड़ कर नदी में कूद गए थे जिसके बाद में ही खनन माफिया हरकत में आ गए थे और छुप छुप कर खनन का कारी कर रहे थे जालोर बाड में रेसीबी के डिप्टी अंदरा सिंग के अनुसर बड़ुनताराम ने एसीबी में सिकाई दरज कराई थी की रामिन थाना में दरज देज परताना के मामले में विसाला फुली सोकी में कारेरत हेड कांस्टिबल मांगिलाल भील मामले में स्वयो करने के लिए 25,000 रुपे की रिस्वत की मांग कर रहा है जिस पर बड़ुनताराम की सिकाई दरज की गई और उसका सत्यापन कराएगा आज सुबह एसीबी की टीम ने रिसाला चौकी में 20,000 रुपे की रिस्वत लेते हुए रुपी को रंग आतों गेफ्तार किया बंताराम बील है जिसने अपने बार में एक चौकी में एक रिपोर्ट दर्ज कर वई थी कि मेरी पत्नी और सास हसूर में मिलकर मेरे साथ दोका करके एक लाग रुपे लेकर के मेरे शादी की तब एक लाग रुपे लिए और अब मेरे जीवन काल में जीते जी उन्होंने दूसरी जगे पर उसकी शादी करदी नाता कर लिया और मेरे खिलाब में 22 परतारना का दूटा मुकदमा और दर्स करवाया गौर तलबे की ACP द्वारा की की कारवाई के बाद पुलिस विवाग में हड़कम मचा हुआ है एसेफाई पर ABP कारे करताओं में हुआ जगड़ा ABP कारे करताओं ने फेकी श्टूले तो एसेफाई कारे करताओं ने तोड़ी गाड़ी शिकर के हैज के कोलेज में ABP और SFI के लिए जंका काड़ा बन चुका है आज फिर से SFI और ABP के कारे करताओं के बीच जगड़ा हो गया दरसल SFI के कारे करताओं फीसवर्दी के विरोध में पराचारे को ग्यापंदे ने पहुंचे थे SFI कारे करताओं ने पराचारे कक्ष के बाहर नारेबाजी की इसी दोरान ABP के नेता कानाराप अपने समर्तों के साथ पहुंचे और जोनों पक्षों के बीच जग में दड़ब हो गई पराची मांगों का आप में बताने हैं सब्सक्राइब रोज विबिन मांगों के लेकर कोलेज में नारेबाजी करती है सब्सक्राइब बाहर करता है इसी दोरां ABP कारताउं ने सब्सक्राइब के साथ पर श्ठूल पेकी इससे दोनों पक्सों में गर्मा गर्मी बढ़ गई कॉलेज वेकिता हुने दोने पक्सों को स्चाहत कर कोलेज के बाहर बेज़ दिया बाहर आते ही ऐसे भाई के कारेकरता हुने शट लाटियों से कानाराम की जीव पर हमला भोल दिया कानाराम अपनी जीव लेकर भाग गया ऐसे भाई कारेकरता जीव के पिछे भी दोड़े कुख्याद गेंगेटर आननपाल के गुर्गों की डीड़ोना कोर्ट में पेसी इंदर्चंद अपरहन मामले में हुई पेसी परताप पंडुराई, परवेज खान और गुलजारी को एडीजे कोर्ट में किया गया पेस जिवन गुदर अत्यकान के परमुग गवा के अपरहन मामले में तीन आरुपियों परवेज, गुलजारी और परताप पंडुराई को आज डीड़ोना आईड़ीजे कोर्ट में पेसी के दोरान सुरुप चे विस्ता चाक्चो बंद रही गोर्टलवेह की, 2006 में हुए बहु चर्चित जिवन गुदर अत्यकान के गवा इंदर्चन का अननदपाल के इसारे पर अपरहन कर लिया गया था जिसे बाद में माराष्ट पुलीस की साहता से पुन्ने में बरामत किया गया इस अपरहन की साजिस मास्टर माइंड अनुरादा ने रची और इन तिनों ने अपरहन को अंजाम दिया यह सब अननदपाल के इसारे पर हुआ जिसने जेल में बेटे बेटे गवाह पर दबाव बनाकर गवाही बिदलवाने की कोशिस की अननदपाल की फरारी के बाद दागदार हुए पुलीस के दावन में अब और कोई दाग ना लगे इसके लिए अपरादियों के पेसी के दोरान पुलीस सुरक्षा विवस्ता में कोई भी कोताई नहीं बरत रही है